प्रेजेंस अगर आप पहला पॉइंट से भी देखेंगे ना, अगर आप ई तो इतना बढ़िया ग्राउंड क्लियरेंस, ये इसका बहुत पॉजिटिव पॉइंट रहता है यहाँ पर। वहीं अगर मैं और बातें करूँ इसमें तो आप देखेंगे इसकी लेंथ कितनी है, three double nine five M. वहीं अगर और चीज़ें देखेंगे आप तो इसमें बस एक चीज़ की जो आपको यहाँ कमी लगने वाली है ना, वो लगेगी बूट। हेलो भाइयों, मैं हूँ Honey Gangwar. भाई आज हम लोग बात करेंगे ना कि bolero neo लेनी क्यों चाहिए। मतलब इसकी बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अगर हम सेवन सीटर में कार्स देखते हैं ना सस्ते में दस लाख बारह लाख के अंदर अंदर, तो आप देखेंगे हमारे पास चार या पांच ऑप्शंस रह जाते हैं। मारुति की ईको सबसे सस्ती सेवन सीटर तो वही है, उसके बाद रेनॉल्ट की ट्राइबर, मारुति की अर्टिगा, उसका बेस मॉडल एल एक्स आई, वही दस लाख के अंदर आपको सेवन सीटर में मिल पाता है। और वहीं और आप बातें करोगे ना सेवन सीटर में तो आपके पास ऑप्शन ही नहीं बचते हैं। और डीजल में इनमें से कोई भी कार नहीं आती है। डीजल में एक इकलौती कार अगर आप देखोगे ना दस बारह लाख के अंदर अंदर सेवन सीटर में एक इकलौती कार mahindra bolero neo आती है, इसके अलावा कोई भी डीजल में नहीं है। अगर आप सेवन सीटर कार सस्ते में देख रहे हो, आपको पावर चाहिए, तो एक अकेला ऑप्शन अपने पास यही रह जाता है। तो आज इसी के कुछ ऐसी बातों की बात करेंगे पाँच दस पॉइंट्स की, जिससे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि हमें mahindra bolero neo लेनी क्यों चाहिए और हमारे लिए फ़ायदेमंद है भी या नहीं है ये कार। वहीं अगर स्टार्ट करते हैं ना इसके फ्रंट से, तो इसकी रोड प्रेजेंस अगर आप पहला पॉइंट से भी देखेंगे ना, अगर आप ईको लेके जाओगे मार्केट में आपको कोई भाव भी नहीं देगा भाई, ईको पूरी तरह से टैक्सी में ही चलती है। लेकिन इसकी रोड प्रेजेंस मतलब एक अलग रोड प्रेजेंस है, अलग कार दिखने वाली है, आपकी वैल्यू को भी बताती है ये कार। तो एक इसका मतलब ये बहुत बढ़िया प्लस पॉइंट है, लोग इसीलिए इसको प्रेफर भी करते हैं। बीच में इसकी सेल्स में काफ़ी गिरावट भी आई थी, इसीलिए महिंद्रा ने इसका जो नॉर्मल बोलेरो पहले चलती थी वो भी लॉन्च कर दी थी, अब इसीलिए वो भी आने लगी है। फिलहाल ये तो अपने सामने bolero neo खड़ी हुई है आज। वहीं भाई अगर मैं इसके और पॉइंट्स की बात करूँ ना, तो आप एक चीज़ देखेंगे, ये कार मेनली हम लोग कहाँ पर, गाँव में या फिर ऐसी जगह जहाँ पर ऑफ रोड मतलब ऊबड़ खाबड़ रास्ते, इन जगहों पे ज़्यादा चलती है। तो मेनली होता क्या है, ग्राउंड क्लियरेंस। वो आप इस कार का देखेंगे ना, वो तो फुटरेस्ट लगा हुआ है इसलिए वन एट्टी एम एम है, लेकिन आप इस पर फील कर पाएंगे इसका कितना बेहतरीन है। अगर ये फुटरेस्ट ही हटा देना तो करीब दो सौ एम एम का तो इसका ग्राउंड क्लियरेंस हो जाएगा। तो इतना बढ़िया ग्राउंड क्लियरेंस, ये इसका बहुत पॉजिटिव पॉइंट रहता है यहाँ पर। वहीं अगर मैं और बातें करूं इसमें तो आप देखेंगे इसकी लेंथ कितनी है, three double nine five M M आती है, मतलब चार मीटर से छोटी है ये कार। लेकिन चार मीटर से छोटी होने के बाद भी बावजूद भी जो इसका व्हील बेस है वो है छब्बीस सौ अस्सी, मतलब करीब सत्ताईस सौ एम एम। मतलब इतनी कम लेंथ के बावजूद भी आपको इतना अच्छा व्हील बेस अगर कंपनी ऑफर कर दे रही है, ये भी इसका एक बहुत पॉजिटिव पॉइंट रहता है यहाँ पर। वहीं भाई अगर मैं बात करता हूँ ना इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, मतलब कार छोटी है नो डाउट, मैं छोटी बोलता हूँ क्योंकि चार मीटर के अंदर आ रही है, लेकिन इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी पचास लीटर की है। मतलब पचास लीटर आप सोच रहे हो, सैंतीस लीटर आती है छोटी मोटी कारों में ही, और इसमें पचास लीटर दी है। और वहीं अगर मैं इसके एवरेज की बात करूँ ना, हाईवे पे बाईस तक का एवरेज ये कार देती है और लोकल में सोलह सत्रह, मतलब एक अच्छी रेंज आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। ऑन एन एवरेज अगर मैं बीस की एवरेज मान लूँ ना हाईवे लोकल का मिला के और 50 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी, तो कितना हो गया हज़ार किलोमीटर की रेंज। भाई इतनी छोटी कार आपको डीजल में हज़ार किलोमीटर की रेंज जब मिल जाए ना तो इससे बढ़िया ऑप्शंस क्या होंगे फिर। तो ये एक बढ़िया ऑप्शन अपनों को यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। भाई अगर मैं इसमें रियर में और बातें करूं, मतलब गाड़ी क्या है रफ एंड टफ टाइप की है, लेकिन आप देखेंगे फीचर भी मिल जाते हैं, जैसे आपका रियर डिफॉगर हो गया, वॉशर यूनिट हो गया, ये सारे फीचर आपको मिल जाते हैं जो कि आपको कहीं ना कहीं प्रीमियम फील भी दिलवा देते हैं कि मैंने कार तो चलिए रफ एंड टफ वाली ली है, लेकिन कम से कम ये फीचर तो मिल रहे हैं मुझे यहाँ पर। वहीं अगर और चीज़ें देखेंगे आप तो इसमें बस एक चीज़ की जो आपको यहाँ कमी लगने वाली है ना, वो लगेगी बूट स्पेस, क्योंकि अगर आप इन सीटों को फोल्ड कर दोगे तो तो करीब पौने चार सौ, तीन सौ तिरासी या बयासी लीटर का मिल जाता है बूट स्पेस, लेकिन इन सीटों को खोलने के बाद आपको बूट स्पेस बिल्कुल नहीं मिलता है, वो यहाँ पर बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। और इन सीट्स पे इतना कंफर्ट भी नहीं मिल पाता, क्योंकि आप खुद देख सकते हो एक तरह से बेंच टाइप की सीट्स हैं और आप खुद बैठ गए ना तो घुटने यहाँ तक आएंगे, दूसरे के यहाँ तक वो बैठ ही नहीं पाते, केवल बच्चों के लिए ही ये सीट्स बनी होती हैं यहाँ पर। तो आप बोल सकते हो या तो आप इसे फाइव सीटर में फिर कंसीडर कर लें या सेवन सीटर विदाउट लगेज, बस यही दो ऑप्शन रह जाते हैं इसमें। वहीं भाई एक और पॉजिटिव पॉइंट की बात करूँ ना, महिंद्रा में हमेशा से रहा क्या है आर्मरेस्ट, मतलब लोग बहुत मिस करते हैं ये आर्मरेस्ट वाला सीन जो आपको कंफर्ट देता है। आप वहीं सीट्स पे भी देखेंगे ये ये लगभग सेम ही अंडर थाई सपोर्ट, भाई ये देख रहे हो लेंथ इसकी अपने तरीके से भी देखेंगे तीन बार हाथ आएगा इस पर, तो ये अंडर थाई सपोर्ट इसका बहुत बेहतरीन है, जिससे कि ना आपको बैठने में बिल्कुल इसमें दिक्कत नहीं आने वाली है। भाई अगर एक चीज़ जो आप देखेंगे ना, जो इसकी इंजन की दहाड़ है, मतलब जो बोलते हैं रिफाइनमेंट नहीं देते महिंद्रा, तो वो चीज़ आप यहाँ पे देखेंगे। जैसे ही मैं कार को स्टार्ट करूँगा, आप इंजन नॉब, इसके गियर नॉब पे ध्यान देंगे, जब जो होता है ना एक खड़खड़ खड़खड़, वो आपको यहाँ पे ये है पूरा, और ये ऐसे ही वाइब्रेट करता रहेगा। तो भाई लेकिन एक बढ़िया चीज़ है ना, जो ये तो हिलता हिल रहा है, लेकिन इसका जो इंजन है वो 1500 सीसी का है, थ्री सिलेंडर है, लेकिन सौ बी एच पी की पावर और करीब 260 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है, जिसकी वजह से पिकअप और जो टॉर्क है ना गाड़ी एक साथ फेंकती है, बहुत ज़बरदस्त फील आता है आपको कार को चलाने पर। तो ये चीज़ें बढ़िया हो जाती हैं। बाकी आप स्पेस देखिए कार में, मतलब एक जो कंफर्ट होता है ना, वो आपको कंफर्ट पूरा का पूरा इस कार में मिल जाता है, जिससे कि आपको थकावट थोड़ी कम होती है यहाँ। भाई जो इस कार की सबसे बढ़िया बात है ना कि आपको तेल कम खिलाना है गाड़ी को, नहीं मुझे एवरेज अच्छा चाहिए, भाई इको मोड एक यहाँ मिल जाता है। और दूसरे की अगर मैं बात करता हूँ ना, तो आप देखेंगे हमें एसी भी इको मोड में मिल जाती है। आप अकेले हो, केवल दो लोग हैं यहाँ, फिर आपको एसी कम स्लो चलानी है, तेल बचाना है, एसी इको ऑन कर दीजिए, कम तेल खाएगी गाड़ी, आप आराम से अपनी सेविंग्स कर सकते हैं यहाँ पर। ये चीज़ें भी बढ़िया मिल जाती हैं हमें यहाँ। वहीं भाई अगर आप इसमें रियर में बैठेंगे ना, जैसे ये सीट थी थोड़ा सा आगे और बढ़ सकती थी, तो यहाँ पर स्पेस ठीक मिल जाता है, मतलब चार मीटर के अंदर होने के बाद भी कार में आप देखेंगे ये स्पेस आपको अच्छा मिल जाता है। बट एक कमी जो और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगी इस कार में, ये एक सेवन सीटर कार है। अगर आप मई जून की गर्मी में 40-42 डिग्री सेल्सियस में से बाहर लेके जाएंगे ना, तो पीछे वाले बंदे के लिए इसमें कोई भी एसी नहीं है, केवल आगे एसी आपको देखने के लिए मिलती है। कोई भी रियर में एसी वेंट आपको इस कार में देखने के लिए नहीं मिलता है। तो वहाँ पर आपको थर्ड रो वाले को तो दिक्कत होगी होगी, लेकिन इस बीच वाले रो को तो चलो सामने से एसी वेंट मिल जाएंगे, काम चल जाएगा, लेकिन पीछे वाले को नो डाउट दिक्कत होने वाली है। भाई एक पॉजिटिव पॉइंट इस कार में, आप एसी नहीं मिल रहा है लेकिन आपको एयर ही फील होना है ना, तो आप ये रियर साइड वाले ग्लास पर ध्यान देंगे तो हम इसे ओपन कर सकते हैं बस यहाँ से, जिससे कि आप क्या थोड़ी सी हवा ले सकें। बस इतना आप यहाँ पर कर सकते हैं, जिससे कि आपको क्या होगा, थोड़ा सा मतलब एयरी एयरी फील होता रहेगा और थोड़ा सफोकेशन कम होगी। वहीं भाई अगर बात करूँ ना इसके प्राइस की कि ये सेवन सीटर आपको पड़ेगी कितने में, ये तो टॉप एंड वेरिएंट है। देखिए इसकी अगर हम बात करते हैं तो वो वैल्यू फॉर मनी में नहीं आता है। अगर मैं बात करूँ इसके बेस वेरिएंट की जो सेवन सीटर में आता है, उसका जो ex-showroom प्राइस रहता है वो है मात्र नौ लाख पैंसठ हज़ार रुपये, जो कि ऑन रोड लगभग मोटा मोटा आप बोल सकते हो ग्यारह लाख के अराउंड आपको ऑन रोड पड़ जाता है। ग्यारह लाख रुपए में आपको लगभग safety features A B A B S, E B D ये मिल जा रहे हैं, इंजन मिल जा रहा है बिल्कुल सेम, इंजन में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, क्योंकि bolero neo की कोई भी सीरीज़ ले लो आप, N four, N eight, N ten या एन टेन ऑप्शनल, सब में एक ही इंजन है, डीजल इंजन है, पेट्रोल इंजन आता नहीं है, मैनुअल मिलेगी, ऑटोमेटिक गाड़ी आती नहीं है। तो इन सारी चीज़ों में अगर आप देखेंगे तो आप चाहे सेवन सीटर लेनी है तो चाहे फिर बेस लो या टॉप लो, वहाँ तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि सेवन सीटर तो सेवन सीटर है, सीटें कम तो कर नहीं देंगे कंपनी वाले। लेकिन डीजल में ऑप्शन बहुत सही है, क्योंकि डीजल में इसके अलावा फिर अगर और ऊपर जाएंगे तो आप स्कॉर्पियो पे जाएंगे या फिर एन पे जाएंगे या फिर और किसी कंपनी में ट्राई करेंगे। लेकिन महिंद्रा में या फिर आप मारुति की तरफ आते हैं और हुंडई में तो सेवन सीटर केवल एक अकेली अल्कज़ार ही झेल जाती है भाई, और दूसरी है ही नहीं। बाकी तो कुछ इस तरह से यही एक हमें यहाँ देखने के लिए मिल जाती है। तो कुछ इस तरह से थी बातें जिससे आपको लगभग लगभग सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि हमें mahindra bolero neo क्यों लेनी चाहिए और सेवन सीटर में अगर हम सस्ते में कोई कार देख रहे हैं तो ये हमारे लिए कैसा एक ऑप्शन हो सकता है। चलिए तो कुछ इस तरह से थी वीडियो। वीडियो पसंद आई हो, कार पसंद आई हो, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट करते रहें। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।